Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम बात करने जा रहे हैं price determination under monopoly. Monopoly में प्राइस को कैसे डिटरमिन किया जाता है, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि monopoly की कंडीशन होती क्या है, ये कौन सी मार्केट होती है और साथ ही में इसके features और और भी डेफिनेशन जो इकोनॉमिस्ट के द्वारा दी गई हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू कर लेते हैं। उससे पहले जिन्होंने मेरा Telegram channel या Facebook पेज ज्वाइन नहीं किया हुआ उसको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि Telegram channel में आपको सभी वीडियोस की पीडीएफ फाइल्स मिलती रहेंगी और Facebook पेज पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, कोई भी डाउट हो वहाँ पर आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं और कमेंट सेक्शन में भी आप मुझे डाउट्स को पूछ सकते हैं। तो आइए शुरू कर लेते हैं। So what is monopoly? Monopoly क्या होता है? Monopoly से ही हमें पता लग रहा होता है कि जो monopoly की कंडीशन होती है वो एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पर क्या है, पूरा का पूरा कंट्रोल सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्सन के पास है, या हम कह सकते हैं एक Industry, एक फर्म के पास जब पूरा का पूरा कंट्रोल आ जाता है, वही प्राइस को डिसाइड करेगा, वही सारा कुछ ही सिचुएशन एक ऐसी मार्केट की है ना कि वो ही प्राइस को डिसाइड करेगा जिसमें हम कह सकते हैं कंज्यूमर का ज़्यादा से ज़्यादा शोषण हो सकता है, क्योंकि कंज्यूमर के पास और कोई चॉइस ही नहीं बचती, वो कहीं भी जा ही नहीं सकता। एक ही अगर मार्केट है पूरे के पूरे उसके एरिया में या पूरे उसकी कंट्री में या पूरे उसकी सिटी में एक ही ऐसी मार्केट है जो कोई सिंगल ऐसे प्रोडक्ट को बेच रही है जो उसको कोई दूसरी मार्केट से मिल नहीं रहा, तो मजबूरन उसी को क्या है उस मार्केट पे जाना पड़ेगा और जो भी प्राइस वो चार्ज करेगा सेलर उसको देकर आना पड़ेगा। तो एक ऐसी कंडीशन जिसमें हम कह सकते हैं कि कंज्यूमर की एक्सप्लोइटेशन हो सकती है। ये अब हम डेफिनेशन से पढ़ लेते हैं that monopoly is that situation of market in which there is a single seller. हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, single seller of a project. कोई भी प्रोजेक्ट है, कोई भी प्रोडक्ट है, उसका क्या है, सिंगल सेलर है। प्रोडक्ट का हमें क्या मिलेगा, सिंगल सेलर मिलेगा। So it is explained with the help of few examples. अब इसमें हम कुछ एग्जाम्पल्स लेकर चले हैं। There is only one firm dealing in the sale of cooking gas. अगर हमारे एरिया में ना सिर्फ एक फर्म है जो कुकिंग गैस सप्लाई करती है पूरे टाउन में, तो you get your electricity supply from one agency. अब आपको इलेक्ट्रिसिटी अगर किसी सप्लाई लेनी है, आपको एक ही एजेंसी से मिल रही है, that is state electricity board से। You travel by railway train owned and run by government of India. आप लोग क्या करते हो, ट्रैवल करते हो ना रेलवे ट्रेन से, जो किसके अंडर आती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आती है। इसका मतलब ये ऐसी सिचुएशन है ना जो अगर हम यहाँ पे कुकिंग गैस की बात करें, उसका डीलर है जो फर्म उसको सेल कर रही है वो एक ही है। इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की बात करें, वो आपको क्या है, स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड से ही प्रोवाइड होगी आपकी इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई। या हम रेलवे ट्रेन की बात करें, that is owned and run by the government of India. तो ये सारी की सारी सिचुएशंस या एग्जाम्पल्स किसकी है, monopoly की है। तो monopoly वर्ड ही इन रीजन से बना है। This situation of a market where a single, mono का मतलब क्या होता है, सिंगल, एंड फर्म कंट्रोल। अब पोली का मतलब क्या होता है, कंट्रोल। इसका मतलब यहाँ मतलब क्या बना, सिंगल कंट्रोल होता है जिसका हर कॉमोडिटी पे, हर प्राइस पे। तो हम कह सकते हैं where a single firm controls the production of commodity is called monopoly. जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल फर्म ही कंट्रोल कर रही है सारी की सारी प्रोडक्शन कॉमोडिटी की, उसको क्या कहेंगे, monopoly की सिचुएशन कहेंगे, monopoly की मार्केट कहेंगे। Hence monopoly is a market situation in which there is only one producer. आपको क्या मिलेगा, सिर्फ एक प्रोड्यूसर मिलेगा, एक सेलर मिलेगा कॉमोडिटी का, विद नो क्लोज सब्सटीट्यूट्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि कोई भी सब्सटीट्यूट उसका अवेलेबल नहीं होगा उसका प्रोडक्ट का। अगर इलेक्ट्रिसिटी है उसका क्या सब्सटीट्यूट है, कुछ भी नहीं, जहाँ से है वहीं से ही मिलेगी। कुकिंग गैस है, कोई सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है। अब ये टी और कॉफ़ी की तो बात की नहीं गई कि जो हमने सब्सटीट्यूट आइटम्स में किया था, टी का प्राइस बढ़ गया, कॉफ़ी लेनी शुरू कर दी। अब जहाँ पर ऐसी कोई है ही नहीं सब्सटीट्यूट, तो खुद से ही आप समझ सकते हो कि monopoly क्या है। ऐसी सिचुएशन जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक सेलर है कॉमोडिटी का, और कॉमोडिटी भी ऐसी है जिसका कोई सब्सटीट्यूट ही अवेलेबल नहीं है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शोषण हो सकता है कंज्यूमर का और ज़्यादा से ज़्यादा सेलर को प्रॉफिट मिल सकता है इसमें। तो ये बात हुई monopoly की डेफिनेशन की। नेक्स्ट है कुछ डेफिनेशन हमारे इकोनॉमिस्ट ने भी दी है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन उन्होंने कहा है monopoly is a market situation in which there is a single seller, there are no close substitute, जो हम पढ़ ही चुके हैं, for a commodity it produce, and there are barriers to entry. अब ये इन्होंने अलग बात की है कि that there are barriers to entry, entry भी नहीं करने देते किसी दूसरी फर्म को। अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई करना चाहता है, कोई प्राइवेट फर्म ही आना चाहती है, तो पहले इनकी क्या है, इतनी सारी रिस्ट्रिक्शंस होती है कि उनके बैरियर्स होते हैं, एंट्री करने ही नहीं देते हैं। इनके सारे के सारे पहले सिचुएशंस को मानना पड़ता है, फिर जाके ये कहीं ना कहीं हमें कुछ प्रोड्यूस करने की मान्यता देते हैं। लेकिन ज़्यादातर यही होता है कि इसमें जिसका पूरा का पूरा monopoly होती है वो अपने बैरियर्स लगा कर रखती है, किसी दूसरी फर्म को एंटर ही नहीं करने देती। In the words of Professor Ferguson, a pure monopoly exists when there is only one producer in a market and there is no direct competitor. एक प्योर monopoly की सिचुएशन क्या है जिसमें सिर्फ और सिर्फ प्रोड्यूसर क्या है, एक ही है मार्केट में, और उसका कोई डायरेक्ट कॉम्पिटिटर भी नहीं है, कॉम्पिटिटर अपने आप ही नहीं है, एक तो बंदा है, एक ही सेलर है जो सब कुछ प्रोड्यूस कर रहा है, उसका कॉम्पिटिटर है ही नहीं।
तो ये इनकी Definitions दी गई है। अब इसके features के बारे में बात करते हैं। The most important topic of this chapter कि इसके features क्या होते हैं। सबसे पहला, one seller and a number of buyers. Perfect competition में क्या किया था, number of sellers and number of buyers. इसमें क्या है, वन सेलर, monopoly की बात कर रहे हैं, एक सेलर लेकिन बायर्स तो बहुत ज़्यादा हैं। Under monopoly there should be a single producer of the commodity, he may be a sole proprietor. Sole proprietor word आपने बिजनेस स्टडीज़ में भी पढ़ा होगा बहुत बार, तो मैं आपको इसका मतलब बता देती हूँ। सोल मतलब एक, एक अकेला ही प्रोड्यूसर है, एक अकेला ही प्रोप्राइटर है, बिजनेसमैन है, जो कि क्या कर रहा है, उस सभी प्राइस को, कमोडिटी को अपना कंट्रोल रख रहा है। और there may be a group of partners. अब पार्टनर्स का ग्रुप भी हो सकता है, या फिर कोई जॉइंट स्टॉक कंपनी भी हो सकती है, या स्टेट भी हो सकती है। It may be उन्होंने बताया है, या तो अकेला एक होगा, या कोई ग्रुप भी हो सकता है पार्टनर्स का, या एक जॉइंट स्टॉक कंपनी भी हो सकती है। हम यहाँ पे ना ये नहीं कह रहे कि एक इंडिविजुअल ही है, हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं, एक फर्म हो सकती है जिसका पूरा का पूरा कंट्रोल होता है। So thus there is only one firm in monopoly and there is no distinction between firm and industry. अब फर्म ही एक है तो Industry कहाँ से आएगी? इसी को मैं फर्म कहूँगी, इसी को मैं Industry कहूँगी। जब है ही एक चीज़ तो फर्म और Industry में डिस्टिंक्शन जो है वो ख़त्म ही हो जाता है। But the buyers of the product are in large number. Buyers तो बहुत ज़्यादा होते हैं ना, कुकिंग गैस हर एक को चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी हर एक को चाहिए, तो उसके बायर्स तो बहुत ज़्यादा होंगे। Consequently no buyer can influence the price. कोई भी बायर तो प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, बट सेलर कर सकता है, अपने अकॉर्डिंगली प्राइस चार्ज भी वो कर सकता है डिफरेंट डिफरेंट कस्टमर से। ये तो पहली थी। Second is monopoly is also an industry. अब बता ही चुके हैं फर्म और Industry को जो डिफरेंस होता है दोनों के बीच में, ये डिसअपियर ही हो गया। तो इसका मतलब क्या है, monopoly की सिचुएशन में एक ही फर्म है तो डिफरेंस उसके बीच में डिसअपियर हो गया। So there is no difference between study या फिर फर्म की करो या Industry की करो, कोई डिफरेंस ही नहीं है। लेकिन परफेक्ट कंपटीशन में हमें दोनों को अलग तरीके से पढ़ना पड़ता है। Third is restrictions on the entry of new firms. ये जो क्वेश्चन इसने बताया था कि there are barriers to entry, तो इसका मतलब क्या है, नई firms के लिए बहुत सारी ये रिस्ट्रिक्शंस पैदा कर देते हैं। Under monopoly there are some restrictions on the entry of new firms in the monopoly industry, और इन, इनका कोई कॉम्पिटिटर भी नहीं होता, कोई क्लोज सब्सटीट्यूट नहीं होता, ठीक है ना।
कि हमें कोई क्लोज सब्सटीट्यूट नहीं मिलेगा। अगर मिल जाता है तो क्या होगा, मोनोपोलिस्ट वैसा प्राइस चार्ज नहीं कर पाएगा जैसा वो पहले कर पा रहा था। Otherwise the monopolist will not be able to determine the price of his commodity as per his discretion. मतलब चॉइस, इसका मतलब क्या है, अपनी चॉइस से वो कोई भी प्राइस चार्ज नहीं कर पाएगा अगर उसको सब्सटीट्यूट मिल जाते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर हम लेकर क्या चलेंगे कि कोई भी सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है। Fifth is price maker. अब यहाँ पे क्या था, परफेक्ट कंपटीशन में क्या पढ़ा था, प्राइस टेकर। यहाँ पे फर्म क्या होती है, Price maker, पैसा बनाती है, ठीक है ना। तो हम इसमें बात कर सकते हैं monopolist has full control over the supply of a commodity. अब मोनोपोलिस्ट का पूरा कंट्रोल है किसी कमोडिटी की कितनी सप्लाई करनी है। On the other hand there are large number of buyers, buyers बहुत ज़्यादा हैं, but the demand of a single seller. अब मैं क्या करूं, मैं नहीं लेती इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, तो मेरी डिमांड होने या ना होने से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। बहुत सारे लोग हैं उनसे चीज़ों को ख़रीदने वाले, तो एक सिंगल बायर हो या ना हो उनको कोई असर नहीं पड़ने वाला ना। But the demand for a single buyer constitute only a small portion of the total market demand. मैं बहुत ही छोटा हिस्सा हूँ टोटल मार्केट डिमांड का, तो मैं किसी चीज़ को डिमांड करूँ ना करूँ उनसे इनको कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला है। Hence the buyers have to pay same price as fixed by the monopolist. In other words, price of the commodity fully किसके कंट्रोल में होती है, मोनोपोलिस्ट के। In case the monopolist increase the supply, अब यहाँ पर आ जाओ, अगर मोनोपोलिस्ट सप्लाई को क्या करता है, इंक्रीज कर देता है। यहाँ पे ऐसी सिचुएशन है कि सप्लाई बढ़ी हुई है, चीज़ें ज़्यादा है बेचने वाली, लेकिन डिमांड कम है, तो क्या होगा, मोनोपोलिस्ट अपना प्राइस फॉल कर देगा, ठीक है ना। और अगर सप्लाई क्या है, कम है, डिमांड ज़्यादा है, तो मोनोपोलिस्ट प्राइस को बढ़ा देगा। ये ऐसी सिचुएशन होती है मार्केट में। A monopolist may also indulge in price discrimination. ये भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इस चैप्टर का। प्राइस का डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा होता है। एक मोनोपोलिस्ट क्या करता है ना, डिफरेंट डिफरेंट प्राइस चार्ज करता है एक ही प्रोडक्ट के डिफरेंट बायर से। <laughs> ये आपने कई बार देखा भी होगा, जो जैसे क्या होता है कि कोई चीज़ लेने जाओ, अगर उसके जान पहचान वाला है, उससे ज़्यादा उससे बनती है, उनसे तो वो कम प्राइस चार्ज कर लेंगे, तो दूसरे पर्सन से क्या होता है, उसी प्रोडक्ट का ज़्यादा प्राइस चार्ज कर लेंगे। किसी को कुछ पता तो है नहीं, और सेलर भी एक ही होता है तो जाना भी उसी के पास पड़ता है। तो क्या होता है, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन वाली कंडीशन इसमें बहुत ज़्यादा देखी जाती है। तो हम कह सकते हैं कि ये इसके जो इम्पॉर्टेंट features हैं ये हमें ध्यान में रखने हैं। Monopoly की बार बार मैं बता रही हूँ, सिर्फ सिंगल सेलर सिंगल फर्म की बात की गई है। फर्म और Industry में इसमें कोई भी डिफरेंस आपको लेकर नहीं चलना, क्योंकि एक सिंगल ही फर्म है।
सो, इसके जो जो भी features हैं आपको अच्छे से याद रखने हैं कि कोई रिस्ट्रिक्शंस होती हैं इसमें नई firms के आने की। Monopoly एक तरह की Industry ही है, सेलर इसमें एक होता है, buyers बहुत सारे होते हैं, क्लोज कोई सब्सटीट्यूट नहीं होता और इसमें फर्म क्या होती है, Price maker होती है। और यहाँ पे एक और बात आपको पता लगी कि इसमें प्राइस डिस्क्रिमिनेशन भी होता है। आगे बात करेंगे हम demand and revenue under monopoly की। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.